Breaking News विद्ध तार से निकली चिंगारी से दस बीगे गेहूं की फसल जलकर राख अंकित गौर जी की रिपोर्ट अलिगर्ट पिसावाच छेतर के गाउंचिती में सोंवार को खेत के उपर से गुजर रहे विद्ध तारों के आपस में टकराने से गिरी चिंगारी से करीब दस बीगे गेहूं की फसल जलकर राख हो गई गाउंचिती निवास प्रमोश शर्मा पुत्र रमिश चंदर शर्मा और मुकेश शर्मा पुत्र कंचीलाल शर्मा के गाउं के ही निकट गेहूं की फसल की पकी हुई खड़ी थी जिसके उपर से हाई वोल्टेज विद्ध लाइन गुजर रही थी ग्रामनों की अनुसार दोपहर को चली तेज हवास ये विद्धूत लाइन के जुले हुए तार आपस में टकरा आगये जिन से निकली चिंगारी सुखी हुई फसल की उपर गिर गई देखते ही देखते आजनक आज में भायाने क्रूप ले लिया और आज पास में खेतों के खेतों में काम कर रहे हैं लोग आग को बुजाने के लिए पहुँचे इस दोरान फायर ब्रिगर को भी सुचने दे दी लेकिन जब तक आग पर काबू पाया जाता करीब 10 से 12 विग आगे हूं की तैयार फसर जलकर राख हो गई मौके पर SDM गवाना भवाना विमल ने भी पहुचकर मौके का दोरा किया और किसानों को हर संबव मदद के लिए आस्वस्त किया लिए के लिएपया बाहा हुचकर मौके त्हुचकर मेम पर होगा राखग Tammy खबर के लिए बने रही है यूसीपी वाइस के साथ यूसीपी वाइस देश की अवाज खबर भर वेक्टित खबर भर वेक्टित